असलाम अलेकुम इस्टांडर 10 सब्जेक मैंट्स लेसन नंबर 8 टिरीकॉर मीतिनों परीचे तो इसकी मैंने आपको इससे पहले के लिए असाबक बियने के स्प्रियाट के अंदर मैंने आपको क्या समझाया था उसके मैंने आपको सुत्र लिखाये थे जो फिलाल आपने याद कर लिये होंगे तो साइन ठीटा, कोस ठीटा, 10 ठीटा मैंने आपको बताया था और उसके सुत्र बताये थे के साइन is equal to क्या होता है और चावी भी बतायी थी के साग, पाक, सालम, पाक तो यहां पर हम इसकी मिसाल नंबर एक हल करेंगे सबसे पहले, अगर आप लोगों को मैं पहले ही बता रही हूँ, कि अगर आपको यह जापते याद होंगे, तो यह आपको यह मिसाल समझ पड़ेगी इसकी महरबानी करके पहले है आप जापतों को याद कर लें, तो हमारे पास सवाल है कि जो टैन ए बराबर चार अपाउंट्री होए, तो एंगर ए ना अनियर त्री कोड मी तियो गुणात तर सोदो, यह नहीं कि हमारे को सिरफ टैन दे दिये लाए, तो इसके लगा मैंने समधे लिए साइन, सोब्च और टैन, साइन को उलटा सेक, साइन पाउम को लटा कोड लेकिन वे सी में दिया एक हमको हमको दिया है, दूसरे हमको 5 की तलास करने की है गुणढतर यन्यी निदे ए सवाल गयरे हाफ, याज रखने dengan인 हिया है , यह हमारे हात्ता बराबर. क्या बनेगा जावियाए हाद्दा तो देख मैं बनाती हूँ चलो जावियाए हाद्दा मेरे quality 10 A दिये लाए इसलिए मेरा जावियाए हाद्दा यहाँ बनेगा A इसलिए B जो मेरा होगा हो क्या होगा जावियाए काइमा होगा और यह होगा मेरा C अब सबसे पहले ये भी में आपको बताया था कि साबा क्या है पाबा क्या है और कण क्या है मुकाबिल जिला मोतसिल जिला और वीतर तो और लड़ी सबसे पहले हमारे को क्या दे दिया गया है यहाँ पर 10 A क्या दिया है 10 A is equal to कित्ता दिया है 4 upon 3 अब 4 upon 3 तो 10 का बराबर क्या होता है 10 is equal to क्या होता है आपको पता है बोलो जापता याद है साख पाक सालम पाक यानि के 10 is equal to क्या होता है साबा के छेद में पाबा होता है अब यहाँ पर सबसे पहले आपको यही समझता है के साबा क्या है पाबा क्या है तो 10 is equal to साबा के छेद में पाबा यहने किस मुकाबिल जिला सामने का जिला साबा का मतलब होता है सामेनी बाजू और पाबा का मतलब होता है पाजेनी बाजू तो सामेनी बाजू मेरे पास क्या है यहाँ पर बीसी है और पाबा क्या है मेरे पास A B है देखो यह आएला मेरा साबा और यह मेरा आएगा पाबा यह समझाने के लिए मैं आपको लिख रही हूँ और यह मेरा होता है काण तो 10 is equal to मेरा क्या होता है साबा के छेद में पाबा यानि के BC आपाउन A B तो यानि के BC कमाप मेरे पास किता है 4K हम के धार लाएंगे और A B कमाप किता है मेरे पास यहाँ पर 3K चलो A B भी मिल गया हमको और BC भी मिल गया लेकिन हमारे पास AC है AC नहीं है इसलिए हम किसका इस्तेमाल करेंगे किसका इस्तेमाल करेंगे नेवू का साविया है तो फेक साब वोरस का मसला यहाद है जबता वो भी AC square is equal to AB square plus BC square फेसा गोरस के मसले के मुताबी तो मैं पेले ही बताती थी कि अगर हमको वीतर मालूम करना है तो फेसा गोरस के मसले में हम plus करेंगे और अगर ये बाजु मालूम करनी होगी तो भी minus करेंगे और ये बाजु मालूम करनी होगी तो भी हमको minus करना है सिरफ हमको वीतर मालूम करने के लिए plus करेंगे तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे AC मालूम करना है हमको AC square is equal to यहने के वीतर मालूम करना है इसलिए मेरा जबता plus में आएगा AC square is equal to AB square plus BC square चलो AC square हमको तलाज करना है AB किता दिया है देखो महाँ पर 3K है तो मैं यहाँ पर रखूंगी 3K square plus BC किता है मेरे पास 4K square चलो 3 को देखेंगे 3 से यह तो 3 तीए 9 किते होंगे AC square is equal to 3 तीए 9K square plus 4 चलो 16K square तो 9 और 16 की हम प्लस करेंगे तो किता हैगा मेरे पास AC square is equal to 25K square तो जब 25 को बड़ जजरल के आएगा 5 आएगा तो AC is equal to मेरा किता निकला 5K किता निकला मेरे पास 5K हो गया यह मैंने मसले से मुताबिक मैंने पाइखा का फेसा गोरस का मसले का इस्तेमाल किया और मैंने वितर को मालूम किया अब 10 हमारे पास है अब सबसे पहले हम किसको तलास करेंगे Sine को तलास करेंगे तो यहाँ से मैंने कुंगी Sine A चलो बोलो जबता Sine बराबर क्या होता है Saba के शेद में काण होता है कि नहीं Sak, Park, Salam, Park तो Sak आएगा साबा के शेद में पड़ तो देखेंगे हमारा साबा क्या है यहाँ पर BC है तो BC आप आएउन क्या आएगा क्या है मेरे पास AC तो देखो BC किता है मेरे पास 4K है और AC किता है मेरे पास 5K तो ये के और ये के उड़ जाएगा तो मेरे पास क्या बचेगा चार बटे पांच क्या निकला मेरा चार बटे पांच निकला अब उसके बाद मेरे पास क्या है साइन के बाद कोस तो कोस बराबर क्या होता है मेरे पूम कोस ए बराबर क्या होगा पाबा के छेद में काण क्या होता है पाबा के छेद में काण तो पाबा क्या है मेरे पास AB और काण मेरे पास क्या है AC AB is equal to किता है मेरे पास 3K और AC किता है मेरे पास 5K चलो यह क्ये यह क्ये गया बचा क्या मेरे पास 3 आपाउंड 5 कोस के बाद मेरे पास किया एक 10 तो अलड़ी 10 हमारे को दे गया है सवाल में ही तो हम 10 को निकालेंगे निकिर कि वह जवाब आएगा हमारा चार बटे झालो साइन हो गया कोस हो गया अदमी समझ पड़े तो इसके सामने ही लीग देने का तो साइन का उल्टा क्या होता है मेरे कोस एक होता है, तो आयन का उल्टा कर देने का BC upon AC है, तो हम क्या कर देंगे, AC upon BC, और 5KK छेर्थ में हम क्या कर देंगे, चार K, तो ये K और ये K गया, तो 5 upon पाउंद चार हो गया चलो को सका उलटा क्या होता है सेक होता है तो सेक इस इक्वांड टू एपी आपाउंड एसी है तो उसका उलटा करतेंगे हम तो एसी आपाउंड क्या जाएगा AB 3 अपाउंड 5 है तो हम क्या कर देंगे 5 के अपाउंड 3 के ये के और ये के गया तो 5 अपाउंड 3 बच्चा क्या मेरे पास 10 तो 10 अलड़ी था तो 10 का उल्टा क्या होता है कोट होता है तो कोट A is equal to यहाँ पर उल्टा कर देंगे BC अपाउंड A भी है तो A, B अपाउंड Half हम क्या कर देंगे BC 4 अपाउंड 3 है तो क्या कर देंगे 3K अपाउंड 4K ये के और ये के गया बच्चा करेंड पास 3 अपाउंड 4 तो ये हमारे मिसाल हल हो गए बहुत easy मिसाल हल है सिर्फ क्या करना है आप लोगों को जापता याद करना है देखो वापस मैं समझाते हूं आपको कि हमको क्या दिना है अगर 10 A अगर इसकी जगापर मान लो फर्स करो कि मेरे कूँ 10 B दियला होता यहाँ पर तो मेरी तस्वीर में एकी जगापर क्या होता जाविया हद्दा B होता अगर मेरे कूँ 10 C दियला होता तो मेरा जाविया हद्दा क्या होता यहाँ पर C होता इसलिए हमको पेले ही सवाल में देखना है कि हमारा जाविया हद्दा कौन सा है और इसके अंदर जित्ती भी तस्वीर बनेगी वो तमाम के तमाम जाविया काइमा की ही बनेगी लेकिन सर्फ सर्थ यह है कि आपको यह जाविया याद होने चाहिए मेरे को यहाँ पर उसके 6 है 3 कुन मित्य गुड़तर तो मैंने उसके अंदर से 1 आपको दे दिया है इसलिए मैंने 5 आपके सामने निका दे तो सबसे पेरे मेरे जाविया है हद्दा बना लिया उसके सामने B काइमा रखा और C 10 A मेरे को अलड़ी दे दिया गया है 4 अपाउं 3 अब यहाँ पर भी हमको यह पता चलना चाहिए के 10 A बराबर 4 बटे 3 है तो तस्वीर के अंदर 4 क्या है और 3 क्या है तो 4 मेरे रखा के लगाद हमको जापता दुर्वत यहादा जनके के 10 बराबर हमारा क्या होता है साबा के छेद में पाबा यहने के सामेनी बाजो अपाउंड पासेनी बाजो तो साबा के बराबर मेरे 4 होगा और पाबा की जागा पर मेरे 3 होगा यहने कि मेरा जापता क्या होगा BC या Pound क्या होगा AB होगा चला हमको यह मी बिल गया और यह बिल गया इसके बाद ही हमारा हिसाब हल हो सकता है लेकिन आप में कुछ जरूवत किस की है वितर की जरूवत है जो वितर का माँ हमको दिया गया नहीं है तो मैं क्या करूँगी कि जापता मेरा लगाँगी क्योंकि नहूगा जापता यह है खोना जरूवत का है जाविया काइमा है इसलिए मैं फेसा गुरस के मसले के मताबिद AC स्केर इस इक्वल डू मैंने इससे पहले बता था कि अगर फेसा गुरस का मसला है तो डायरेक अपने नियम लगा सकते तो यह अगर वितर मालूम करना होए तो जापते के अंदर हम प्लस ही करेंगे हमेसा और अगर यह बाजू मालूम करनी होए तो जापते में हम लोगो हमेसा माइनस करेंगे और ये बाजु मालूम करनी होए तो भी हमको माइनस C करना पड़ेगा सिरफ हमारे कुवितर हासिल करने के लिए प्लस करना पड़ेगा तो फेसा गोरस के मसले के मुताबिक मैंने क्या लगाया A C square is equal to A B square plus B C square तो A C square मालूम करना है बेकू झाल झाल झालूम करना है